Hello aspirants, welcome to the UPSC Analyzer. Today we will discuss newspaper analysis dated 7th of February 2023 and if you are finding this analysis helpful then please like, share and subscribe. And आप में से कुछ स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हो द हिंदू के एनालिसिस के लिए, तो मॉर्निंग में मेरे पास सिर्फ 1.5 आवर्स की विंडो होती है। 1.5 आवर्स में दो न्यूज़पेपर्स को पढ़कर पढ़ाना पॉसिबल है, लेकिन बेसिकली यहाँ पर जस्टिस नहीं हो पाएगा। एंड ज़रूरी ये है कि आप 10 चीज़ें पढ़ो लेकिन उसको डिटेल में पढ़ो। सुपरफिशियल तरीके से पढ़ने का कोई मतलब नहीं होता कि आप यहाँ पर 100 चीज़ें पढ़ कर गए लेकिन उसके बाद भी आप क्वेश्चन टिक नहीं कर पा रहे हो। ज़रूरी ये है कि आप 10 चीज़ें पढ़ो लेकिन इतने ढंग से पढ़ो कि आप यहाँ पर क्वेश्चन को टिक कर पाओ, तो ये ज़्यादा ज़रूरी है। एंड मैं आपसे ये ज़रूर कह सकती हूँ कि जिस दिन भी मेरे पास टाइम होगा उस दिन मैं द हिंदू के एनालिसिस कर दूंगी, लेकिन डेली द हिंदू के एनालिसिस करना ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। मैं अपने मेंटरशिप प्रोग्राम के लिए द हिंदू ज़रूर डेली रीड करती हूँ, लेकिन मॉर्निंग में उसकी एनालिसिस बनाना पॉसिबल नहीं है। एंड जब भी जिस भी दिन पॉसिबल होगा उस दिन मैं ज़रूर बना दिया करूँगी, लेकिन डेली मैं नहीं प्रॉमिस कर सकती हूँ। एंड मैं द इंडियन एक्सप्रेस को रिप्लेस नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे द इंडियन एक्सप्रेस ज़्यादा रेलेवेंट लगता है। फर्स्ट न्यूज़ है over 2200 killed, two major quakes rock Turkey and Syria. तो यहाँ पर अर्थक्वेक आ गया, टर्की में बहुत ज़्यादा तबाही हो गई, बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई। अगर हम इंडिया टर्की रिलेशंस की बात करें तो बाईलेटरल टाइज में हमें बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स देखने को मिले हैं। इसका रीज़न ये है कि जब आर्टिकल 370 को इंडिया ने रिवोक किया था तो टर्की ने पब्लिकली क्रिटिसाइज़ किया था। फरवरी 2020 में जो दिल्ली राइट्स हुए थे टर्की ने उसका भी क्रिटिसिज्म किया था। लेकिन रिलेशंस थोड़े इंप्रूव हुए। कब इंप्रूव हुए? जब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समिट हुई थी समरकंद में, तो वहाँ पर इंडियन प्राइम मिनिस्टर एंड जो टर्की के प्रेसिडेंट है उनके बीच में मीटिंग हुई थी, तो उसके बाद यहाँ पर रिलेशंस थोड़े बहुत इंप्रूव हुए हैं। तो ये पूरा बैकग्राउंड हो गया। ऐसे में जब टर्की में अर्थक्वेक आया एंड इतना ज़्यादा तबाही हुई तो इंडिया ने इमीडिएटली डिस्पैच किया है नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स को। तो over 2200 killed, two major quakes rock Turkey and Syria. And Syria में तो और ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है। इसका रीज़न ये है सीरियन सिटीज़ पहले से ही बहुत ज़्यादा डिवेस्टेटेड थे वॉर की वजह से। A huge earthquake killed more than 2200 people and injured thousands more on Monday in Turkey and northwest Syria. फिर यहाँ पर सीरियन सिटीज़ की बात की गई है कि सीरियन सिटीज़ में तो और ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है क्योंकि ये ऑलरेडी डिवेस्टेटेड थे by years of war. New Delhi decided to immediately dispatch search and rescue teams of NDRF, medical teams and relief material. This outreach is noteworthy in the wake of bilateral ties, जिन्होंने यहाँ पर अप्स एंड डाउन्स देखे हैं in the last few years, क्योंकि टर्की ने पब्लिकली क्रिटिसाइज किया था जब इंडिया ने आर्टिकल 370 को रिवोक किया था। फिर नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में राइट्स हुए थे, टर्की ने उसका भी क्रिटिसिज्म किया था।
शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समिट हुई थी समरकंद में, तो वहाँ पर इंडियन प्राइम मिनिस्टर एंड जो टर्की के प्रेसिडेंट है उनके बीच में यहाँ पर मीटिंग हुई थी। टर्की एससीओ का मेंबर नहीं है, टर्की शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर नहीं है। टर्की यहाँ पर स्पेशल गेस्ट की तरह था। टर्की ना ही मेंबर है, टर्की ना ही ऑब्जर्वर है, तो टर्की यहाँ पर सिर्फ ऐसे गेस्ट की तरह था। अब इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि आप यहाँ पर कुछ लोकेशंस को देख लेना, जैसे कि सी ऑफ मरमरा कहाँ पर है, इसके अलावा Bosphorus Strait, Dardanelles Strait, Aegean Sea, Ionian Sea, Tyrrhenian Sea, Adriatic Sea, Black Sea, तो ये सारी लोकेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है। एंड टर्की में अर्थक्वेक आया, ये इसीलिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से भी इंपॉर्टेंट है, तो ये आप लोकेशन ज़रूर देख लेना। नेक्स्ट है India looks at options to pay defence dues to Russia. अब रशिया को डॉलर्स में तो पे नहीं कर सकते हैं क्योंकि रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा हुआ है, तो रशिया को कैसे पे किया जाए, तो इसके बारे में यहाँ पर सोचा जा रहा है। तो यहाँ पर तीन तरीकों को देखा गया है, जो कि हम तीनों तरीके एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि ये कौन से थ्री वेज हैं। India is exploring at least three options to clear outstanding ruble payments worth around rupees 28,000 crore against weapons जो कि रशिया ने इंडिया को डिलीवर किए हैं। So far India could not process these payments क्योंकि रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं। With most of India's military hardware ये रशियन ओरिजिन का है एंड रशिया के अगर पेमेंट्स क्लियर नहीं होंगे तो आने वाले जो क्रिटिकल हार्डवेयर हैं इनको पहुंचने में टाइम लगेगा, तो इसीलिए यहाँ पर पेमेंट करना ज़रूरी है। तो with most of India's military hardware being of Russian origin, there have been concerns in the government about Russia's ability to meet delivery schedules of critical spares and equipment अगर पेमेंट्स और ज़्यादा डिले होते हैं। तो यहाँ पर इंडियन रिफाइनर्स ये सोच रहे हैं क्या हम रशिया को पे कर दें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स दिरहम्स में इंस्टेड ऑफ यूएस डॉलर्स, क्योंकि रशिया के ऊपर लगे हुए हैं सैंक्शंस। बाकी यहाँ पर और कौन से वेज की बात की गई है, तो we are exploring the dirham option but there is less comfort with the yuan option, क्योंकि ये भी यहाँ पर सोचा गया कि हम चाइनीज युआन में पे कर दें, क्योंकि अगर जो रशिया रूबल ट्रेड की बात करें, actually Russia rouble trade paper पर है, ऑन ग्राउंड इतना कुछ ज़्यादा काम नहीं हो रहा है। The government is also exploring the option of making the ruble payments through a hybrid form of sovereign bonds. तो sovereign bonds are debt instrument issued by the government. तो गवर्नमेंट बेसिकली ये सॉवरेन बॉन्ड दे देगी जिसपे आपको इंटरेस्ट मिलता रहेगा एंड बाद में जो भी फेस वैल्यू है ये आपको मिल जाएगी, in which the government will commit to pay the fixed amount later inclusive of face value and interest. It is being discussed if the dues to Russia, इसको क्या शिफ्ट किया जा सकता है to a separate account in India and sovereign guarantee issued over such deposits. लेकिन यहाँ पर रशिया ने एक और तरीका बताया है। रशिया ने ये कहा है कि जो गवर्नमेंट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं उसमें हमें आप कुछ स्टेक दे दो एंड जब भी लिक्विडेशन होगा हमें हमारा पैसा मिल जाएगा। A third option being discussed is to offer some stakes to Russia in government-owned enterprises which can liquidated in the future. As ये जो सजेशन है ये रशियन साइड से आया है। A suggestion understood to have come from the Russian side.
2018 में जब इंडिया ने रशिया से एस फोर हंड्रेड डील की थी तो उस समय भी यहाँ पर चैलेंजेस आए थे। तो there were challenges in rouble payments for defence related supplies. अब ये चैलेंजेस हैं, लेकिन ये इतने ज़्यादा भी इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप यहाँ पर मेंस में क्वेश्चन ही आ जाए, पर चैलेंज में कहीं आप एक पॉइंट ज़रूर मेंशन कर सकते हो कि ये यहाँ पर चैलेंज है, लॉजिस्टिक्स का यहाँ पर चैलेंज है, फाइनेंसेस के यहाँ पर चैलेंज है, रशिया को स्विफ्ट से बाहर कर दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर एक टर्म है शेयर्स प्लेज्ड। इसका क्या मीनिंग होता है? तो शेयर प्लेजिंग का क्या मीनिंग होता है? तो जो प्रोमोटर्स ऑफ ए कंपनी होते हैं ये क्या करते हैं, ये अपने शेयर्स को प्लेज करके अपने शेयर्स को कोलेट्रल की तरह रखकर बैंक्स एंड एनबीएफसी से लोन लेते हैं। तो अपने शेयर्स को कोलेट्रल की तरह यूज करके बैंक्स एंड एनबीएफसी से लोन लेना, इसको ही कहा जाता है शेयर प्लेजिंग। तो शेयर प्लेजिंग ये सिर्फ टर्म इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। Bid to boost confidence Adani spree पे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि शेयर प्लेजिंग क्या होता है। तो जो यहाँ पर प्रोमोटर्स ऑफ अ कंपनी होते हैं ये अपने शेयर्स को कोलेट्रल की तरह यूज करके बैंक्स एंड एनबीएफसी से लोन लेते हैं, ठीक है। Next, Rajasthan plans zoo for dolphins rhinos inside Bharatpur sanctuary. तो ये हम जरूर डिस्कस करेंगे। Keoladeo national park a world heritage site, जिसको कि भरतपुर बर्ड सेंचुरी से भी जाना जाता है। आगे चलते हैं हम। Amid anger over strays, UP to have cow sanctuary. तो यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट ये प्लान कर रही है कि एक सेंचुरी बनाई जाएगी for 5000 cows in Muzaffarnagar as part of a pilot project. And यहाँ पर मॉडर्न फैसिलिटीज होंगी, बायोगैस का प्रोडक्शन किया जाएगा, काउ डंग बेस्ड फर्टिलाइजर्स बनाए जाएंगे, बिसाइड्स एआरटी का यूज़ किया जाएगा। एंड यहाँ पर इंसिनरेटर्स भी होंगे for animal carcasses. Incinerator basically burning करना, बर्निंग के लिए जो मशीन होती है ना उसको इंसिनरेटर बोलते हैं। PM unveils India's largest chopper unit, attacks Congress over HAL remark. तो हॉल यहाँ पर क्या है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। अब ये कांग्रेस 2018 का ये जो इशू है ये हम नहीं डिस्कस करेंगे। बेसिकली बात ये थी कि जो रफाल डील थी ये यहाँ पर जो हॉल था इसको यहाँ पर रिप्लेस कर दिया गया था विद रिलायंस डिफेंस। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत पुराना मैटर हो चुका है। लेकिन यहाँ पर ग्रीन एनर्जी सेक्टर में तीन इनिशिएटिव्स लॉन्च किए गए हैं। तो पहला है अनबॉटल्ड प्रोजेक्ट ऑफ आईओसी, जिसमें पेट जो बॉटल्स उनको रिसाइकल किया जाएगा और इससे यहाँ पर क्लोथ बनाया जाएगा। PET bottles will be converted to cloth for the frontline workers of oil marketing companies, non combat uniforms for armed forces and other institutions. दूसरा है twin cooktop indoor solar cooking system and तीसरा है E twenty and ethanol blended fuel. ठीक है, अब ये यहाँ पर क्या चल रहा था, तो इनॉग्रेट किया गया था हॉल हेलीकॉप्टर फैक्ट्री। ये भी इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन ये जो तीन इनिशिएटिव्स हैं ये ज़रूर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। Jaishankar meets Canada counterpart, focus on plan to boost bilateral ties.
अब बात तो वही की गई है जो कि सारे ही कंट्रीज़ के साथ होती है, जैसे कि हम सिक्योरिटी कोऑपरेशन करेंगे, mobility of students, people to people ties को स्ट्रॉन्ग करेंगे, ये सब ठीक है। एक यहाँ पर अलग बात है जो कि है ईपीटीए, तो दोनों ही कंट्रीज यहाँ पर लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं to the early progress trade agreement. अब ऐसे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं, फॉर एग्जांपल बीटीआईए किसके साथ है, ईसीटीए किसके साथ है, रेलॉस किसके साथ है, तो आर ई एल ओ एस तो रशिया के साथ है, अभी ये नहीं फाइनलाइज हो पाया है। तो M E A said India welcome the announcement of Canada's Indo Pacific strategy and Canada भी विजन शेयर करता है कि free open and inclusive Indo Pacific होना चाहिए। Assam crackdown on child marriage amid rising criticism. Chief minister ने ये कहा है कि जो 16% प्रेगनेंसीज हैं ये अमंग टीन्स हैं, तो ये हम डिस्कस करेंगे जो चाइल्ड मैरिज को लेकर यहाँ पर क्रैकडाउन किया जा रहा है ये कितना सही है और प्यूनिटिव मेजर्स लेना कितना सही है। अगर चाइल्ड मैरिज हो रही है इसका रीज़न क्या है, तो उसका रीज़न ये है पॉवर्टी है, एजुकेशन नहीं है, डेवलपमेंट नहीं है, तो ये यहाँ पर रीज़न है। और ये जो सोशल प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन आप क्या निकाल रहे हो लोगों को अरेस्ट करके, तो ये कितना सही है इसका डिस्कशन हम करेंगे एक्सप्लेन्ड पेज पर। In the face of growing political criticism of Assam government's crackdown on child marriage with a total 2442 arrest हुए हैं made as of Monday evening, तो ये अरेस्ट सिर्फ 4 दिनों में हुए हैं। According to the national family health survey, अगर हम बात करें तो असम में मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट ज़्यादा है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट ज़्यादा है, लेकिन इसका सोल्यूशन क्या ये है? According to the National Family Health Survey 5 data, 11.7% girls between 15 and 19 in Assam were already mothers or pregnant at the time of the survey. Without creating any awareness, तो आपने अवेयरनेस नहीं क्रिएट की prohibition of child marriage act के बारे में, लेकिन यहाँ पर आप इनडिस्क्रिमिनेट तरीके से लोगों को अरेस्ट कर रहे हो, एंड वो भी उन लोगों को अरेस्ट कर रहे हो आप यहाँ पर रेट्रोस्पेक्टिव तरीके से अरेस्ट कर रहे हो कि चाइल्ड मैरिज यहाँ पर 10 साल बाद हुई है एंड वो इंसान च-, 27 साल का हो चुका है तब आप उसको अरेस्ट कर रहे हो, तो ये कितना सही है? Police are arresting people for marriages done 7, 8, 9, 10 years ago. Next है sanctions put stress on India ties. तो यहाँ पर रशियन एम्बेसडर टू इंडिया इन्होंने कहा है कि जो वेस्ट ने सैंक्शंस लगाए हैं उसकी वजह से इंडिया एंड रशिया के टाइज के ऊपर इम्पैक्ट पड़ा है, लेकिन जो इम्पैक्ट पड़ा ये इकोनॉमिक तरीके से है। Russia on Monday said its ties with India are under some stress due to the sanction regime against Moscow, जिसकी वजह से डिसरप्शंस आ चुके हैं in financial and logistics mechanisms, for example rupee rouble trade. तो रुपी रूबल ट्रेड की हम बात तो कर रहे हैं लेकिन ये सिर्फ अभी ऑन पेपर है एंड इंडियन बैंक्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओवर कॉशियस हैं रुपी रूबल ट्रेड को लेकर। लेकिन इनका ये कहना है कि अगर हम रुपी रूबल ट्रेड करेंगे भी तो कोई सैंक्शंस नहीं होगा, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं होगा फ्रॉम यूएस साइड। उसके बाद भी यहाँ पर इंडियन बैंक्स बहुत ज़्यादा कॉशियस है रुपी रूबल ट्रेड को लेकर। I am not going to suggest, अब यहाँ पर बॉर्डर के लेकर जब इनसे पूछा गया ये जो इंडिया चाइना बॉर्डर इशू है, तो इनका ये कहना है कि ये इंडिया और चाइना का बाईलेटरल मैटर है। This is entirely a bilateral matter between India and China and we do not interfere in that, but the sooner there is a normalization between the two countries the better for the whole world.
फिर इनका ये कहना है कि अगर पाकिस्तान वीक होता है तो इसका इम्पैक्ट इंडिया के ऊपर भी पड़ेगा एंड एंटायर रीजन के ऊपर पड़ेगा। तो weak Pakistan is not good for the entire region including India. बाद में इन्होंने क्लैरिफाई किया कि इनका ये मतलब था कि अगर पाकिस्तान यहाँ पर डिस्टेबलाइज होता है तो ये किसी के भी इंटरेस्ट में नहीं है। चलते हैं हम आगे। यहाँ पर बात की गई आर्टिकल 371 एफ की। तो आर्टिकल 371 एफ यहाँ पर बात करता है special provisions for the state of Sikkim. तो आर्टिकल 371 एफ किसके लिए है? सिक्किम के लिए है, of the constitution which safeguards the Sikkimese identity. बाकी हमने यहाँ पर भूटिया लेपचा के बारे में डिस्कस कर लिया है, जो कि एथनिक कम्युनिटी, एथनिक कम्युनिटी है सिक्किम की। बाकी सिक्किमीज नेपालीज को लेकर सुप्रीम कोर्ट की क्या ऑब्जर्वेशन थी? तो बेसिकली यहाँ पर एक इनकम टैक्स का पूरा इशू था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर जो सिक्किमीज नेपाली हैं उनके लिए फॉरेनर का यूज़ कर दिया एंड जिसकी वजह से यहाँ पर एम एच ए ने रिव्यू की पिटीशन डाली है। Next, we can't curtail terms of assemblies. तो यहाँ पर बात चल रही थी साइमल्टेनियस पोल्स की कि 2024 में साइमल्टेनियस पोल्स होने चाहिए, इसको लेकर यहाँ पर P I, P I L गई थी। अब साइमल्टेनियस पोल्स की पार्लियामेंट, जो असेंबली इलेक्शंस, जो पंचायत म्यूनिसिपैलिटीज़ के इलेक्शन, सब कुछ यहाँ पर एक साथ हो जाना चाहिए। अब एक साथ क्यों होना चाहिए? अब बार बार यहाँ पर इलेक्शंस होते हैं तो हर स्टेट में कभी कहीं इलेक्शन चल रहे हैं, कभी कहीं इलेक्शन चल रहे हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर जो पार्टीज़ है वो हमेशा इलेक्शन मोड में ही रहती हैं। तो अगर आप हमेशा इलेक्शन मोड में रहोगे तो आप एडमिनिस्टर कब करोगे कंट्री को? तो ये यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। फिर आपको सिक्योरिटी फोर्सेस डिप्लॉय करने पड़ते हैं, एक्सपेंडिचर यहाँ पर इंक्रीज हो जाता है, और इसीलिए यहाँ पर बात की गई थी साइमल्टेनियस पोल्स की। लेकिन साइमल्टेनियस पोल्स करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर कुछ असेंबलीज के टर्म्स को कर्टेल करना पड़ेगा, तभी तो सब एक साथ हो पाएगा। फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है कि 2024 में किसी असेंबली का जो टेन्योर है वो 3 साल का ही पूरा हुआ हो, तो ऐसे में उसके जो टर्म है उसको कर्टेल करना पड़ेगा, किसी के टर्म को इंक्रीज करना पड़ेगा। तो हाई कोर्ट ने कहा कि ये हम नहीं करेंगे, एंड ये यहाँ पर लेजिस्लेटिव डोमेन का काम है, ये यहाँ पर पार्लियामेंट का काम है, इसमें हम ट्रांसग्रेस नहीं करेंगे। The Delhi High Court Monday refused to issue directions to the Centre and the Election Commission of India in a plea seeking to ascertain the feasibility of conducting Lok Sabha and Assembly elections simultaneously in 2024, जिसकी वजह से यहाँ पर मनी सेव होगा, मैन पावर सेव होगा एंड कंट्रोल इलेक्शन पैरालिसिस। अब इलेक्शन पैरालिसिस, तो जब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगता है तब आप यहाँ पर कोई नया प्रोजेक्ट नहीं अनाउंस कर सकते हो, जिसकी वजह से यहाँ पर इम्पैक्ट पड़ता है। We ensure compliance of law, we can't issue such a mandamus, ऐसा यहाँ पर हाई कोर्ट का कहना है। At best election commission of India देख सकता है आपके ग्रीवांस को, लेकिन इसको लेकर हाई कोर्ट कुछ नहीं करने वाला है। Kumar referred to a 2002 decision of the Supreme Court and argued that election schedule ये, uh, sole discretion है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। अब बेसिकली इनका ये कहना था कि बहुत ज़्यादा कॉस्ट इंक्रीज होती है, आपको सिक्योरिटी फोर्सेस को डिप्लॉय करना पड़ता है। The plea stated that the imposing model code of conduct, जिसकी वजह से यहाँ पर कोई नए प्रोजेक्ट्स नहीं अनाउंस किए जा सकते हैं, वेलफेयर स्कीम्स नहीं अनाउंस की जा सकती है। द प्ली सॉट कि यहाँ पर जो वन सेवेंटियथ रिपोर्ट है लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की, जो कि साइमल्टेनियस पोल्स की बात करती है, उसको यहाँ पर इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है।
नेक्स्ट है स्टॉप द अरेस्ट। तो ये असम को लेकर आया है। In the past 4 days Assam police has arrested more than 2000 man as part of the state government's drive against child marriage. ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करें असम की, तो असम का रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है। मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा है। Assam has the worst maternal mortality rate in the country. Though the state's infant mortality rate यहाँ पर कम हुआ है पिछले 5 सालों में, लेकिन ये अभी भी बहुत ज़्यादा है। More than 31 in 1000 children die before their first birthday. According to the survey, 32% women in the state get married before the legal minimum age, much higher than the national average of 25%. But यहाँ पर जो पॉक्सो का यूज़ करके, जो prohibition of child marriage act का यूज़ करके मैन को क्रिमिनलाइज किया जा रहा है जिन्होंने यहाँ पर शादी की है माइनर गर्ल से, एंड सेवरल अरेस्ट यहाँ पर रेट्रोस्पेक्टिव है। रेट्रोस्पेक्टिव मतलब पहले की डेट में, जैसे कि यहाँ पर किसी ने 10 साल पहले शादी की थी तो उसको भी यहाँ पर अरेस्ट किया जा रहा है। तो it will push the problem under the radar and delay long term solutions. तो ये एक सोशल प्रॉब्लम है, अगर चाइल्ड मैरिज हो रही है ये एक सोशल प्रॉब्लम है, एंड इसका सोल्यूशन क्या होना चाहिए कि आपको विमेन को एम्पावर करना है, आपको विमेन को इंडिपेंडेंट बनाना है, आपको यहाँ पर एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, आपको यहाँ पर डेवलपमेंट प्रोवाइड करना है, ना कि आपको ये प्यूनिटिव मेजर्स लेने हैं, आपको यहाँ पर अवेयरनेस प्रोवाइड करनी है। The Assam government must stop the arrest immediately. NFHS 5 data show that Assam is behind the national average. अगर हम बात करें हेल्थ केयर फैसिलिटी की, तो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज नहीं हो रही हैं असम में, तो उसको इंक्रीज करने की जरूरत है। तो when it comes to child delivery in a health care facility, they also show that Assam is an underperformer on several indexes of women's empowerment. तो जो प्रॉब्लम लाई कर रही है ये कर रही है एम्पावरमेंट में, विमेन यहाँ पर डिसएम्पावर्ड है, एंड विमेन अगर एम्पावर्ड होती है तो विमेन डिसीजन मेकर होती है रिप्रोडक्टिव चॉइसेस को लेकर। Close to a fifth of the women between 15 and 49 have never been to a school. तो एजुकेशन नहीं है। Less than 30% of women in this age group have completed 10 years of education, way below the national figure of 41%. तो क्या करने की ज़रूरत है? तो आपको यहाँ पर एजुकेशन प्रोवाइड करने की ज़रूरत है, ना कि आपको ये प्यूनिटिव मेजर्स लेने की ज़रूरत है। तो असम को यहाँ पर ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है women's education, health care and campaigns to educate people about the problems of marrying girls early. इसकी वजह से टीन प्रेगनेंसी होती है, टीन प्रेगनेंसी होती है तो यहाँ पर maternal mortality rate, infant mortality rate increase होता है। एन इम्प्रूडेंट प्रपोजल, तो कल हमने डिस्कस किया था जो आंध्र प्रदेश का गारंटेड पेंशन स्कीम है, जिसमें ये कहा गया था कि अगर आप यहाँ पर 10% कंट्रीब्यूशन करोगे, स्टेट 10% कंट्रीब्यूशन करेगा, तो 33% जो भी आपकी लास्ट विड्रॉन सैलरी उतना आपको पेंशन मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पर जो पेंशन उसको डिफाइन किया जा रहा है कि आपको 33% तो मिलेगा ही मिलेगा। आज अगर यहाँ पर आप 14% कंट्रीब्यूट करते हो तो आपको यहाँ पर 40% मिलेगा। तो ऑथर ने कहा है कि ये एक इम्प्रूडेंट प्रपोजल है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर 33% की बात कर रहे हो एंड आपने जहाँ भी कॉन्ट्रीब्यूशन को इन्वेस्ट किया एंड वहाँ से आपको जो मिल पा रहा है वो 20% ही मिल पा रहा है, तो ये जो 13% है ये तो सरकार ही देगी ना, तो सरकार की लाइबिलिटी क्यों इंक्रीज करो, ये करने की ज़रूरत नहीं है। एंड ये सिर्फ एक पॉपुलिज्म है, भले ही आप इसको यहाँ पर गारंटेड पेंशन स्कीम का नाम दे दो, तो ये सिर्फ एक यहाँ पर पॉपुलिज्म ही है।
Until now it was only Congress and Aam Aadmi Party जो कि स्टेट्स में बात कर रहे थे कि हम वापस यहाँ पर ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर आएंगे। Rajasthan, Chhattisgarh, Punjab had taken steps to return to the old pension scheme and कुछ समय पहले जो महाराष्ट्र में बीजेपी सेना की सरकार है ये भी कहना है कि हम यहाँ पर ओल्ड पेंशन स्कीम के बारे में सोच रहे हैं। However with calls for shifting back to the old architecture, क्योंकि यहाँ पर पोल से लेकर है कि सबको ही यहाँ पर इलेक्शन में जीतना है, सबको ही यहाँ पर लोक लुभावन करना है। This is unfortunate, reverting to any version of the defined benefit system risk undoing the hard won policy gains achieved through multi party consensus and इसकी वजह से एडवर्स इंप्लीकेशंस हो जाएंगे गवर्नमेंट फाइनेंसेस के लिए, गवर्नमेंट की लाइबिलिटी यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगी। तो अगर आप यहाँ पर गारंटेड पेंशन स्कीम की बात कर रहे हो ना, तो इसमें भी यहाँ पर जो गवर्नमेंट की लाइबिलिटी है इंक्रीज ही होगी। तो अगर हम बात करें ओल्ड पेंशन स्कीम को, तो इसको यहाँ पर डिफाइंड बेनिफिट स्कीम कहा जाता है, क्योंकि आपको जो लास्ट विड्रॉन सैलरी है उसका 50% आपको पेंशन की तरह मिलेगा। लेकिन जो न्यू पेंशन स्कीम है इसको डिफाइंड कंट्रीब्यूशन कहा जाता है। जो नेशनल पेंशन सिस्टम है इसको डिफाइंड कंट्रीब्यूशन स्कीम कहा जाता है, क्योंकि आपका कंट्रीब्यूशन तो डिफाइंड है कि आपको 10% तो देना ही देना पड़ेगा। बाकी आपको कितनी पेंशन मिलती है वो डिपेंड करता है कि जहाँ पर इन्वेस्टमेंट हुआ आपके कॉन्ट्रीब्यूशन का, तो मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया। Proposals such as these, given their long-term fiscal implications, will only increase government's liabilities and जो गवर्नमेंट का स्पेस है कि गवर्नमेंट यहाँ पर ज़्यादा प्रोडक्टिव फॉर्म ऑफ एक्सपेंडिचर कर सकती थी, वो गवर्नमेंट यहाँ पर नहीं कर पाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट का पैसा तो यहाँ पर पेंशन देने में ही चला जाएगा। तो ये यहाँ पर ऑथर ने बताया है, ये आप देख सकते हो, ये मूवी के ऊपर है, ये हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट है इन असम बेटी पढ़ाओ। तो ये आर्टिकल सिर्फ डेटा है, बहुत अच्छा आर्टिकल तो नहीं है कि आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ पॉइंट्स मिल जाए, लेकिन एक दो पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ऑथर ने एक महिला की बात की है, Khushboo, a young widow who had lost her husband to COVID nineteen was married in 2012। लेकिन ये जो खुशबू थी ये 18 साल से कम उम्र की थी। तो बेसिकली यहाँ पर चाइल्ड मैरिज हुई थी, तो उसके फादर को यहाँ पर अरेस्ट कर लिया गया एंड जब इसके फादर को अरेस्ट किया गया तो इसने यहाँ पर सुसाइड कर लिया। As many as 650 million women in the world today were married as children. And India में भी आपको चाइल्ड ब्राइड्स बहुत ज़्यादा मिल जाएगी। In India which has the dubious distinction of being home to the most number of child brides, UN estimates suggest that 1.5 million girls get married before they turn 18. फिर यहाँ पर ये बताया गया है कि कैसे एज को इंक्रीज किया गया, पहले यहाँ पर 10 साल किया गया, फिर 12 साल किया गया। More than 4000 F I Rs have been filed and 2500 लोगों को अरेस्ट किया गया है पिछले 4 दिनों में। तो जो असम के चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने ये कहा है कि क्रैकडाउन ये चलता रहेगा जब तक 2026 के स्टेट इलेक्शंस नहीं हो सकते। तो ऑथर का ये क्वेश्चन है, क्या ये आप यहाँ पर इलेक्शंस के बेसिस पर चाइल्ड मैरिज को टारगेट कर रहे हो, क्योंकि ये एक सोशल प्रॉब्लम है, सोशल प्रॉब्लम का सोल्यूशन प्यूनिटिव मेजर्स लेकर नहीं हो सकता है। The UN Convention on Consent to Marriage, Minimum Age for Marriage and Registration of Marriages 1962, the UN Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women and Beijing Declaration. तो क्वेश्चन आया था बीजिंग डिक्लेरेशन किसके लिए है, तो ये विमेन को लेकर है Beijing Declaration. Do mandate countries to stipulate a minimum legal age for marriage.
फिर यहाँ पर रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स की बात की गई है। तो रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर किसी स्पाउस ने मैरिटल होम को छोड़ दिया है एंड अपने स्पाउस को डिजर्ट कर दिया है तो वो यहाँ पर कोर्ट में जा सकता है एंड बिना किसी रीज़न के अगर ये किया गया है तो कोर्ट यहाँ पर कह सकता है कि आपको कोहेबिटेशन करना पड़ेगा। तो ये है रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स। तो बेसिकली यहाँ पर ऑथर ने ये कहा है कि क्या करने की ज़रूरत है, तो असम गवर्नमेंट को यूज़ करने की ज़रूरत है education and a mass campaign to educate parents, ना कि आपको ये कोर्सिव क्रिमिनल लॉ यूज़ करने की ज़रूरत है एंड यहाँ पर आपको इनडिस्क्रिमिनेट अरेस्ट करने की ज़रूरत है, ये आपको करने की ज़रूरत नहीं है। एंड लॉ कमीशन ने खुद ये बात कही है कि पॉवर्टी की वजह से, इनडेटनेस की वजह से एंड डाउरी, ये यहाँ पर मेन रीजन है जिसकी वजह से लड़कियों की शादी जल्दी कर दी जाती है। In its 205th report, the Law Commission has rightly suggested that poverty, indebtedness and dowry are the main reasons that poor families marry off their daughters at an early age. If in Assam child marriages are more prevalent among Muslims, तो ज़रूरी यह है कि मुस्लिम गर्ल्स को यहाँ पर एजुकेट करो, ये आपकी हाईएस्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए। आगे हम चलते हैं। DU will dump convocation gowns. तो बेसिकली यहाँ पर जो ब्लैक रोब्स होते हैं, ये कहा गया कि ये नहीं पहनोगे आप, आप पहनोगे यहाँ पर Indian traditional dresses and अंग वस्त्र instead of the traditional black robes for the university's 99th convocation ceremony. ठीक है, आगे चलते हैं। The science of earthquakes. Turkey is in a seismically active zone and Monday's quakes struck along a well-known fault line जो कि है Anatolia tectonic block. Within a span of 12 hours, 41 more earthquakes of magnitude 4 or more have been recorded in the same area and बहुत ज़्यादा यहाँ पर लोगों की जान चली गई है। The region where the earthquake has struck lies along a well-known seismic fault line called the Anatolia tectonic block. It is a seismically active zone. दो ये उतना एक्टिव नहीं है जितना कि हिमालयन रीजन है। हिमालयन रीजन यहाँ पर सबसे ज़्यादा डेंजर रीजन है in the world from the perspective of earthquakes. फिर यहाँ पर ये बताया गया कि सेस्मिसिटीज कितनी ज़्यादा है कहाँ पर। शैलो अर्थक्वेक्स, तो शैलो अर्थक्वेक्स ज़्यादा डिवास्टेटिंग होते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एनर्जी कैरी करते हैं, क्योंकि ये सरफेस से इमर्ज होते हैं। डीपर अर्थक्वेक्स बेसिकली यहाँ पर डिसिपेट हो जाते हैं सरफेस तक पहुँचने में ही। तो deeper earthquakes lose much of their energy by the time they come to the surface. तो ये आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा कि शैलो अर्थक्वेक्स यहाँ पर ज़्यादा तबाही मचाते हैं क्योंकि ये सरफेस से इमर्ज होते हैं, एंड जो डीपर अर्थक्वेक्स होते हैं जब तक ये सरफेस पर पहुँचते हैं इनकी एनर्जी यहाँ पर डिसिपेट हो चुकी होती है। फिर मैग्नीट्यूड बताया गया कि मैग्नीट्यूड अगर ज़्यादा होता है तो ज़्यादा नुकसान होता है। मैग्नीट्यूड इज अ मेजर कि वेव्स कितनी बड़ी हैं, while the strength refers to the energy it carries. अब ऑथर का बेसिकली ये कहना है कि हमारे पास अर्थक्वेक को लेकर अभी भी जो प्रेडिक्शन सिस्टम है वो नहीं है, अर्ली वार्निंग सिस्टम हमारे पास नहीं है। Earthquakes continue to remain the most common natural hazard that continue to predicted. As such हमारे पास कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम नहीं है जो कि डेवलप किया गया है। लेकिन पॉसिबल ये है कि जैसे ही ओरिजिन ऑफ अर्थक्वेक होता है तो तभी आप यहाँ पर इन्फॉर्म कर दो। तो जब यहाँ पर ओरिजिन ऑफ अर्थक्वेक होता है तो बात यह है कि जो सेस्मिक वेव्स हैं ये सिग्निफिकेंटली स्लोअर ट्रैवल करती हैं अगर हम स्पीड ऑफ लाइट से कंपेयर करें तो। Seismic waves travel Significantly lower than the speed of light. तो बेसिकली जैसे ही अर्थक्वेक ट्रिगर हुआ है तो आपके पास यहाँ पर इंफॉर्मेशन पहुंच जाए, क्योंकि आप यहाँ पर आपके पास फ्यू सेकंड्स की लीड होगी, इतने में आप कुछ कर सकते हो तो कर लो, लेकिन ये प्रेडिक्शन नहीं है। जब अर्थक्वेक हो रहा है तब आपको पता चल रही है बात, तो ये प्रेडिक्शन नहीं है। अभी भी आपके पास प्रेडिक्शन सिस्टम ही नहीं है, आपके पास अर्ली वार्निंग सिस्टम ही नहीं है। तो such systems are already in use in some locations to issue alerts about earthquakes, लेकिन ये प्रेडिक्शन नहीं है, ये पोस्ट इवेंट हो रहा है कि जैसे ही ओरिजिन हो रहा है अर्थक्वेक का, आपको यहाँ पर लीड मिल गई एंड आपने यहाँ पर लोगों को इन्फॉर्म कर दिया। ये एक सोल्यूशन है। Attempt to find reliable predictors, तो आपको यहाँ पर रिलायबल प्रेडिक्टर्स को फाइंड करने की जरूरत है, लेकिन ये ज़्यादा फ्रूटफुल अभी तक नहीं रहा है। फ्यूचर में हो जाए तो वो अलग बात है। एमसीडी हाउस लॉक जैम, तो ये दिल्ली की बात की जा रही है, ये हम डिस्कस नहीं करेंगे, इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर ऑल्डरमैन एक टर्म के बारे में जो कि पहले भी इंडियन एक्सप्रेस में आ चुका है, हमने डिस्कस भी किया था। Term alderman refers to a member of a city council और म्यूनिसिपल बॉडी। इनके स्पेसिफिक रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफर करती हैं अकॉर्डिंग टू द कॉन्टेक्स्ट। अगर हम दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन एक्ट की बात करें तो जो एडमिनिस्ट्रेटर है ये नॉमिनेट कर सकते हैं 10 individuals over the age of 25 to the corporation, and ये जो ऑल्डरमैन है एक्सपेक्टेड है इनकी, इनकी, इनके पास यहाँ पर स्पेशल नॉलेज होगी, ये एक्सपीरियंस होगा, एंड इनको जो एडमिनिस्ट्रेटर है तो ऐसे 10 लोगों को नॉमिनेट किया जा सकता है। अब ये जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं इनके पास वोटिंग पावर है नहीं है, उसको लेकर ये यहाँ पर आर्टिकल लिखा गया है। लेकिन अगर हम आर्टिकल 243 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, which describes the composition of municipality, says that the legislature of a state may by law provide for the representation in a municipality of persons having special knowledge or experience in municipal administration. लेकिन इसमें ये कहा गया कि उनके पास राइट टू वोट नहीं होगा, इनके पास राइट टू वोट नहीं होगा। लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट का एक जजमेंट आया था एंड दिल्ली हाई कोर्ट का बेसिकली ये कहना था कि ये वोट कर सकते हैं अगर रिस्पेक्टिव वार्ड्स कमेटी की मीटिंग हो रही है। यहाँ पर एक लोकेशन न्यूज में है, साउथ ईस्टर्न टर्किश सिटी जो कि नाम है दियारबकिर। दियारबकिर ये कहाँ पर लोकेशन है? टर्की में लोकेशन है। ऐसे क्वेश्चंस भी प्रीलिम्स में आते हैं कि ये न्यूज़ में था तो ये क्यों न्यूज़ में था। बाकी वर्ड पेज पर आप देख सकते हो कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं। 5 पैलेस्टीनियंस किल्ड, तो ये हम डिस्कस कर चुके हैं, इसराइल पैलेस्टीन कन्फ्लिक्ट। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये न्यूज़ तो डेली आती है कि वेस्ट बैंक में कुछ हो गया, फिर हमास ने कुछ कर दिया। China accuses US of using indiscriminate force on spy balloon, तो हमने डिस्कस किया था कि स्पाई बलून यहाँ पर जो चाइना का था इसने यूएस के जो एयर स्पेस है उसको वायलेट किया था, उसके बाद यहाँ पर यूएस ने शूट डाउन कर दिया। तो चाइना का ये कहना है कि आपने इनडिस्क्रिमिनेट फोर्स का यूज़ किया है on spy balloon. Will widen tax base, तो टैक्स रेट्स को यहाँ पर कम किया जा रहा है जिसकी वजह से सरकार का टैक्स कलेक्शन कम होगा। तो टैक्स कलेक्शन उतना ही रहे, टैक्स कलेक्शन कम ना हो, उसके लिए क्या करने की ज़रूरत है? तो टैक्स बेस को वाइडन करने की ज़रूरत है। तो टैक्स बेस को वाइडन करने के लिए आपके पास इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। तो इन्होंने कहा कि हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे for tax payer info. For example TDS का यूज़ किया जाता है, टीसीएस का यूज़ किया जाता है।
Obviously we have to now increase our collection efficiency and यहाँ पर जो टैक्स बेस है उसको वाइडन करने की कोशिश की जाएगी, उसके लिए यहाँ पर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा। विंडफॉल टैक्स को अभी भी ये लगाएंगे। There was a shift towards using TDS as a tool, तो टीडीएस का यूज़ किया जाता है, TCS tax collected at source. फिर यहाँ पर लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम की बात की गई थी। लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम हमने डिस्कस भी कर रखी है। बेसिकली यहाँ पर ढाई लाख डॉलर्स तक फ्रीली रेमिट किया जा सकता है for capital and current account transactions. तो ढाई लाख डॉलर्स तक फ्रीली रेमिट किया जा सकता है for current and capital account transactions. Startups पे यहाँ पर एंजल टैक्स लगाने की बात की गई थी, तो 2012 में ही एंजल टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया गया था स्टार्टअप्स के लिए, लेकिन वो तब था जब आप इंडियन इन्वेस्टर से फंडिंग ले रहे हो। अगर फॉरेन इन्वेस्टर से फंडिंग ले रहे हो तब यहाँ पर एंजल टैक्स नहीं था। अब ये कहा गया कि फॉरेन इन्वेस्टर से जब फंडिंग ली जाएगी उसके ऊपर भी यहाँ पर एंजल टैक्स लगाया जाएगा। तो startups are concerned that there will now be an angel tax on funding from foreign investors. लेकिन बात यह है कि ये एंजल टैक्स तभी लगता है जब फेयर मार्केट से ज़्यादा वैल्यूएशन पर फंडिंग ली जाती है। अब ये जो फेयर मार्केट वैल्यूएशन है इसको कंप्यूट करना बहुत डिफिकल्ट है। तो इनका ये कहना है कि startups are exempt, they have not been brought into this category. And जो यहाँ पर एंजल इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं, बेसिकली यहाँ पर टैक्स चोरी की जाती है, फिर टैक्स चोरी करके यहाँ पर कोई जानने पहचानने वाले का ही स्टार्टअप होता है उसमें यहाँ पर फंडिंग की जाती है। तो ये सब यहाँ पर किया जा रहा था, इसीलिए 2012 में यूपीए गवर्नमेंट ने एंजल टैक्स इंप्लीमेंट कर दिया था। फिर उसको लेकर ये कहा गया था कि जो स्टार्टअप्स की ग्रोथ है ये यहाँ पर डिस्करेज हो रही है। जब स्टार्टअप्स की ग्रोथ डिस्करेज होने की बात आई, फिर यहाँ पर कुछ मॉडिफिकेशंस किए गए। ये कहा गया कि अगर स्टार्टअप यहाँ पर 10 साल तक का है, 100 करोड़ से कम का टर्नओवर है, तो आपको यहाँ पर कुछ रिलीफ प्रोवाइड किया जाएगा। Government sets up panel on digital competition law for regulations. अब ये कौन सा पैनल बनाया है? The center has ordered setting up a committee that will review whether existing antitrust laws. Antitrust laws मतलब यहाँ पर कि जो मोनोपोली है इसको नहीं होने देना है एंड जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर है इसको नहीं होने देना है। तो क्या हमारे पास जो लॉज हैं, जो चैलेंजेस इमर्ज हो रहे हैं, उसको डील करने के लिए काफ़ी नहीं है एंड क्या हमें एक डिजिटल कॉम्पिटिशन एक्ट की ज़रूरत है? तो उसके लिए यहाँ पर एक पैनल बनाया गया है एंड पैनल को चेयर किया जा रहा है बाई कॉर्पोरेट अफेयर सेक्रेटरी। इसमें एक मेंबर जो है ये है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के chairperson. The committee will be headed by the secretary of the ministry of corporate affairs and will include 8 other members including the chairperson of the competition commission of India. तो आज की न्यूज़पेपर में इतना ही था। अगर आपको इंडियन एक्सप्रेस का हाईलाइटेड पोर्शन चाहिए plus static part related to every topic तो आप इसको बाय कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या प्रोसीजर फॉलो करना है, तो सबसे पहले आपको अपने टेलीग्राम अकाउंट का एक यूजर नेम बनाना है। Then you have to change your privacy settings. For that आपको सेटिंग्स में जाना है, then privacy and security, then groups and channels, who can add me to the group chats, वहाँ पर आपको एवरीबडी चूज करना है। And you can pay via UPI to the mentioned UPI ID, and then you have to send payment proof along with the Telegram user ID to the mentioned email ID. And basically मैं एक रिवीजन सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ जिसमें लास्ट 1.5 ईयर्स के करंट अफेयर्स कवर किए जा रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो current affairs for prelims and mains of past 1.5 years, तो अगर आपको ज्वाइन करना तो आप मेल कर सकते हो इस ईमेल आईडी पर। एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं जो भी किया है हमने रीड। तो फर्स्ट पेज पर हमने टर्की के अर्थक्वेक के बारे में डिस्कस किया, इंडिया टर्की बायलेटरल रिलेशंस के बारे में डिस्कस किया, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन टर्की उसका मेंबर नहीं है, टर्की उसका ऑब्जर्वर भी नहीं है।
इंडिया लुक्स एट ऑप्शंस की हम कैसे पे कर सकते हैं रशिया को, क्योंकि रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं तो ऐसे में डॉलर्स में तो पे नहीं कर सकते हैं। फिर हमने यहाँ पर डिस्कस किया शेयर्स प्लेजिंग। तो शेयर्स प्लेजिंग क्या होता है? जो प्रमोटर्स ऑफ द कंपनी होते हैं ये अपने शेयर्स को कोलेटरल की तरह रखकर लोन्स लेते हैं फ्रॉम बैंक्स एंड एनबीएफसीज। फिर हमने यहाँ पर डिस्कस की है भरतपुर। अब ये भरतपुर कहाँ पर है? भरतपुर बर्ड सेंचुरी, तो ये आपको बस पता होना चाहिए राजस्थान में है। नेक्स्ट हम आगे चलते हैं। यूपी में काउ सेंचुरी बनाई जाएगी, फिर वहाँ पर इक्विप किया जाएगा उसको विद मॉडर्न फैसिलिटीज़ की बायोगैस का प्रोडक्शन हो सके, काउ डंग बेस्ड फर्टिलाइजर्स बनाए जा सकें। फिर यहाँ पर हमने डिस्कस किया तीन इनिशिएटिव्स जो कि लॉन्च किए गए हैं in the green energy sector. तो पहला है unbottled project of Indian Oil Corporation, दूसरा है twin cooktop indoor solar cooking system and तीसरा है ई ट्वेंटी। फिर ई पी टी ए किसके साथ न्यूज़ में है? तो कनाडा के साथ न्यूज़ में है। Sanctions put stress on India ties, ये हमने डिस्कस किया। देन हमने आर्टिकल 371 एफ डिस्कस किया, भूटिया लेपचास कौन है ये हमने डिस्कस किया। आर्टिकल 371 एफ सिक्किम के लिए है। ये न्यूज़ स्किप हो गई है। Fund cut for food grain procurement. तो अगर हम बात करें डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम, तो डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम में क्या होता है? जो स्टेट गवर्नमेंट्स एंड जो स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं ये प्रोकर करते हैं, स्टोर करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं rice, wheat and coarse grains को, ठीक है। तो वाइल दे डिस्ट्रीब्यूट, तो स्टेट यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करता है क्वांटिटी जो भी यहाँ पर ज़रूरत है पीडीएस के लिए एंड अदर वेलफेयर स्कीम्स के लिए, एंड जो भी यहाँ पर रिमेनिंग क्वांटिटी होती है ये एफसीआई को, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को हैंड ओवर कर दिया जाता है in the central pool. And जो भी यहाँ पर स्टेट का एक्सपेंडिचर हुआ है सेंटर इसको रीइम्बर्स कर देता है। The centre reimburses the states the expenditure incurred. तो ये क्या है? ये है डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम। दो तरीके के यहाँ पर सिस्टम होते हैं, the procurement of food grain for the central pool, ये दो सिस्टम्स में होता है, एक होता है सेंट्रलाइज्ड एंड दूसरा होता है डिसेंट्रलाइज्ड। तो डिसेंट्रलाइज्ड हमने डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट हमने यहाँ पर डिस्कस किया था कि साइमल्टेनियस पोल्स में बात की गई थी, एक प्ली गई थी एंड प्ली में ये कहा गया था कि साइमल्टेनियस पोल्स के लिए जो असेंबलीज का टर्म है इसको यहाँ पर कर्टेल कर देना चाहिए, जिसकी वजह से 2024 में यहाँ पर साइमल्टेनियस पोल्स हो सके। स्टॉप द अरेस्ट, तो बेसिकली ऑथर ने ये कहा है कि अगर चाइल्ड मैरिजेस हो रही हैं तो आपको एजुकेशन प्रोवाइड करने की जरूरत है, विमेन एम्पावरमेंट करने की जरूरत है, आपको अवेयरनेस स्प्रेड करने की जरूरत है, ना कि आपको प्यूनिटिव मेजर्स लेने की जरूरत है। एंड इम्प्रूडेंट प्रपोजल, तो यहाँ पर ये कहा गया कि जो अगर आप आंध्र प्रदेश गारंटेड पेंशन स्कीम के मॉडल को भी सोच रहे हो, ऐसे में भी तो यहाँ पर सरकार की लाइबिलिटी इंक्रीज होगी, तो पॉपुलिज्म के पीछे आपको नहीं भागना है। इन असम बेटी पढ़ाओ, ये हमने डिस्कस कर लिया, सेम ही आर्टिकल है। द साइंस ऑफ अर्थक्वेक्स, यहाँ पर हमने शैलो के बारे में डिस्कस किया, डीप के बारे में डिस्कस किया। तो शैलो यहाँ पर ज़्यादा डिवेस्टेटिंग होते हैं, ये सब आपने पढ़ा होगा अपनी ज्योग्राफी में। Shallow earthquakes are generally more devastating because they carry greater energy when they emerge on the surface, and deeper earthquakes यहाँ पर डिसिपेट हो जाते हैं सरफेस तक आते तक। यहाँ पर हमने ऑल्डरमैन के बारे में डिस्कस किया। The term alderman refers to a member of a city council और म्यूनिसिपल बॉडी, लेकिन इनके specific roles and responsibilities different होते हैं। अब हम चलते हैं आगे। यहाँ पर हमने एक लोकेशन डिस्कस की जो कि है दियार बकिर। दियार बकिर Will widen tax base, क्योंकि अगर आप टैक्स रेट कम करोगे लेकिन उसके बाद भी उतना ही टैक्स कलेक्ट हो, उसके लिए आपको टैक्स बेस तो वाइडन करना पड़ेगा, तो इसके लिए लोग टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे। Government sets a panel on digital competition law for regulations, ये अभी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी पैनल के रिकमेंडेशंस आ जाने तो जो भी आएगा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर होना चाहिए डिजिटल कॉम्पिटिशन एक्ट नहीं होना चाहिए, क्या यहाँ पर मोनोपोली स्टैब्लिश हो रही है, जो कंट्री के लॉज हैं क्या ये अभी सफिशिएंट नहीं है इन चैलेंजेस से डील करने के लिए। तो आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया हो। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप TELEGRAM GROUP पर पोस्ट कर सकते हो। If you like the video then please like share and subscribe. Thank you and have a nice day.